तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप samsung मोबाइल के यूज़र हैं या कोई से भी एंड्रॉयड के यूज़र हैं, आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल के जो keyboard है उसके अंदर आपकी फ़ोटो कैसे सेट हो, या कोई सी भी आप फ़ोटो आप जो चाहते हैं keyboard के अंदर बैकग्राउंड में कैसे सेट हो, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। या फिर आप कह सकते हैं थीम कैसे क्रिएट करें अपनी फ़ोटो की ताकि वो बैकग्राउंड में आपको दिखे टाइप करने पर keyboard पर, जो आपको दिख गया होगा थंबनेल में मैंने लगाया हुआ है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा ही देखिएगा तो आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक, एक keyboard ऐप डाउनलोड करनी है जो कि गूगल की ऐप है। keyboard आपको यहाँ सर्च मारना है जी बोर्ड, आपको मिल जाएगा जी बोर्ड द गूगल keyboard. आपको कर लेना है उसको ओपन। ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर उसको इनेबल की सेटिंग की परमिशन देनी है। देन यहाँ पर आपको क्लिक करके उसको परमिशन करके इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद ये आपसे सेलेक्ट, ये आपको जो भी पूछा जाएगा आपको यहाँ पर कर लीजिए इनेबल। इनेबल करने के बाद ये हो चुका है इनेबल पूरी तरह से, आप देख सकते हैं ये इनेबल हो गया है। यहाँ पर आपको जाना है ये थीम वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा सेटिंग के नीचे थर्ड नंबर पे आपको थीम का ऑप्शन। थीम में ऑप्शन के जाने के बाद आपको यहाँ बाय डिफॉल्ट इतनी सारी थीम दिख रही हैं। आपको यहाँ जाना है माय थीम्स के अंदर। माय थीम्स में जाने के बाद आपको यहाँ अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करनी है, जिस फोटो को आपको लगाना है। लाइक मुझे ये वाली फ़ोटो लगाना है तो मैं इस फोटो को एडजस्ट कर लूँगा अपने हिसाब से, जैसी मुझे फ़ोटो लगानी है। आप देख सकते हैं ये मैंने फ़ोटो को कर लिया है एडजस्ट। एडजस्ट करने के बाद बस सिंपली कर लेना है मुझे यहाँ पर नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद आपको ये दिख रहा होगा ब्राइटनेस को एडजस्ट करना है। जितना ज़्यादा मैं ज़्यादा करूँगा उतनी ज़्यादा फ़ोटो वहाँ दिखने लगेगी, और जितना मैं कम कर दूंगा तो वहाँ पर वो कम हो जाएगी। तो मैं इसको कर लेता हूँ पूरी तरह से फुल एंड कर देता हूँ यहाँ पर डन। डन करने के बाद मैं इसको keyboard को भी कर दूंगा बंद, जिससे और फोटो क्लियर हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियर दिख रही है। एंड कर देना है इसको अप्लाई। अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे, अब इसको मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। ये जैसे ये मैंने यहाँ पर ही खोला, आप देख सकते हैं ये फ़ोटो आपको दिख रही है। आप यहाँ इजीली टाइप भी कर सकते हैं एंड then ये आपको पूरे यहाँ पर सेटिंग दिख रही है। और अगर आप चाहते हैं इसको दोबारा चेंज करना, इसके लिए वापस आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन पे एंड then जाना है वापस थीम पे। थीम पे जाने के बाद आपको वापस उसी फ़ोटो पे जाना है, आपको चेंज करना है तो यहाँ जाना है एडिट वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आप एडिट यहाँ से भी कर सकते हैं। अगर आप नहीं यहाँ से नहीं चाहते, एक और अलग से थीम क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ जाइए माय थीम में अलग वापस। यहाँ पर आपको और बहुत सारी फ़ोटो जो आपको दिख रही है, आपको जिस फोटो को आपको क्रिएट करना है उस फोटो पे जाके आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद वापस उसको एडजस्ट कर लीजिए जैसे आप एडजस्ट करना चाहते हैं एंड देन नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद वापस आपको यहाँ ब्राइटनेस को एडजस्ट करना है एंड कर देना है डन। और keyboard तो ऑलरेडी ऑफ आएगा ही आएगा, आपको कर लेना है इसको सिंपली अप्लाई एंड देन ये वर्क करना आपका चालू हो जाएगा। आप देखिएगा, अब यहाँ पर वापस चल के मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हो चुका है नॉर्मल, आप देख सकते हैं पूरी तरह से ये keyboard इनेबल हो चुका है। अगर आप चाहते हैं वापस आपको अपना samsung का keyboard चलाना तो उसके लिए आपको करना क्या है, वापस अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है जनरल मैनेजमेंट में। जनरल मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको जाना है लैंग्वेज एंड इनपुट में। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है ऑन स्क्रीन keyboard में एंड then यहाँ पर आपको कर लेना है samsung keyboard, तो आपका वापस नॉर्मल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये छोटा सा फीचर मैंने आपको बताया। अगर आपको मेरी वीडियो दोस्तों पसंद आई है तो please like share and comment ज़रूर करें।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।